नमस्ते, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। यहाँ पर आपको अनेक रोचक और जानकारीपूर्ण वीडियो मिलेंगे। कृपया सब्सक्राइब करके हमें समर्थन करें और हमारी सामग्री का आनंद लें। गुलाब का जादू। एक समय की बात है, एक गांव में एक छोटी लड़की रहती थी जिसका नाम रिया था। रिया को फूलों का बहुत शौक था, खासकर गुलाब। एक दिन जब वह अपनी दादी के साथ बाग में थी, वह एक अद्भुत गुलाब का पौधा देखी। इस गुलाब के फूल नीले रंग के थे, जो कि बहुत अद्वितीय था। दादी ने बताया कि यह गुलाब विशेष तरह से है। जो भी इसे सही दिल से देखता है और इसकी सुगंध महसूस करता है, उसकी सभी चिंताएं दूर हो जाती हैं। रिया थोड़ी अविश्वासी होती है, लेकिन वह फूल को संजीवनी गुलाब के रूप में महसूस करती है। जब वह गुलाब को सूंघती है, वह अचानक अपने जीवन की सभी चिंताओं और तनावों को भूल जाती है। डॉट वह अपने दोस्तों और परिवार को भी इस अद्भुत गुलाब के बारे में बताती है। धीरे धीरे गांव के लोग इस गुलाब को देखने के लिए आने लगे। गांव में खुशियां और सकारात्मकता का माहौल बन गया। लोग अब अधिक समझदार और दयालु बने और वे अपनी चिंताओं और तनावों से मुक्त रहने लगे। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि प्राकृतिक चीजों में भी एक अद्वितीय शक्ति होती है, जिसे हम अगर सही तरीके से समझें तो वह हमें सकारात्मकता और शांति प्रदान कर सकती है।